radhe में Salman Khan के लिए क्यों नहीं होगा कोई गाना? Salman Khan को लेकर कोरियोग्राफर शबीना खान ने क्या खुलासा किया है? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा तोमर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल BOLLYGRAD Studioz की एक और नई वीडियो में। Salman Khan को अपने इशारों पर नचाने वाली कोरियोग्राफर शबीना खान ने Salman Khan की काफ़ी तारीफ की है। उन्होंने कहा है, उनके साथ काम करना मेरे लिए हमेशा शानदार होता है। मेरे लिए उनके जैसे स्टार को कोरियोग्राफ करना बहुत बड़ी बात है और मुझे खुद पर गर्व होता है। उनका दिल सोने समान है और वो ज़मीन से जुड़े इंसान हैं। वो महिलाओं की बहुत इज्जत करते हैं। जब मैं एक असिस्टेंट थी तो वो मुझे मेरे नाम से बुलाते थे, लेकिन अब वो मुझे मैडम कहकर बुलाते हैं। मुझे उनका शिष्टाचार बहुत पसंद आता है। जय हो, dabangg, प्रेम रतन धन पायो जैसी फिल्मों में Salman Khan के साथ काम कर चुकी शबीना खान से Salman Khan के साथ काम करने के अनुभव के बारे में जब पूछा गया तो कोरियोग्राफर ने कहा, अगर आप सलमान को जानते हैं तो उन्हें कोरियोग्राफ करना मुश्किल नहीं है। जैसा कि मैं उनके साथ काफ़ी लंबे वक्त से काम कर रही हूँ तो मेरे लिए ये बहुत मुश्किल नहीं था, क्योंकि मुझे उनके स्टाइल के बारे में पता था। वो ज़्यादा अभ्यास नहीं करते हैं। मैं सेट पर स्टेप के कई विकल्प के साथ जाती हूँ और उन्हें दिखाती हूँ। वो सेट पर ही 10 मिनट अभ्यास करते हैं और शॉट दे देते हैं। Salman Khan को लेकर फिल्म बनाने वाले निर्देशक इस बात का ध्यान रखते हैं कि उन पर फिल्माए गए एक दो गाने हिट हो, इसलिए गानों पर कड़ी मेहनत की जाती है। Salman Khan के लिए कुछ नए स्टेप्स क्रिएट किए जाते हैं जो कि ना केवल उनके फैंस को खुश करे बल्कि फैंस उन स्टेप्स को दोहराएं। Salman Khan की पिछली कोई सी भी फिल्म देख लीजिए, उन पर फिल्माए गए गाने हिट रहे हैं, लेकिन radhe में ये बात देखने को नहीं मिलेगी। दरअसल radhe में गाने तो होंगे, लेकिन Salman Khan पर एक भी फिल्माया नहीं जाएगा। radhe के मेकर्स फिल्म को थोड़ा रियल रखना चाहते हैं। फिल्म में Salman Khan एक पुलिस अफसर की भूमिका में है जो हमेशा गुस्से में रहता है। अमिताभ बच्चन जिस तरह से जंजीर में एंग्री यंग मैन के रोल में नजर आए थे, उसी तरह का रोल Salman Khan radhe फिल्म में निभा रहे हैं। अब गुस्से से भरा और नाखुश आदमी कैसे गाने गा सकता है? बस इसी बात को ध्यान में रखते हुए उन पर गाना नहीं फिल्माया जाएगा। Salman Khan फिल्म में अपराध और अपराधियों के साथ बेहद कड़ाई के साथ पेश होंगे, लिहाजा उन पर गाना फिल्माना सही नहीं रहेगा। PrabhuDeva द्वारा निर्देशित ये फिल्म Salman Khan के करियर की सबसे छोटी फिल्म भी कही जा रही है। जी हाँ, इसकी अवधि दो घंटा दस मिनट की होगी। वेल, देखना वाकई एक्साइटिंग रहेगा कि ये फिल्म कैसे निखर कर सामने आती है, क्योंकि इस फिल्म में काफ़ी चेंजेस जो हो चुके हैं। जैसा कि Salman Khan की फिल्मों में हमेशा देखने को मिलता है, उनसे कुछ थोड़ा डिफरेंट इस फिल्म में देखने को मिलेगा। वेल, ज़रूर Salman Khan के स्टेप्स को लोग मिस ज़रूर करेंगे, क्योंकि हर फिल्म में Salman Khan की कोई ना कोई ऐसा स्टेप होता है, डांस स्टेप होता है जो दर्शकों के दिल को छू जाता है और वो उसे हमेशा दोहराते ज़रूर हैं, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होगा। तो देखना वाकई एक्साइटिंग रहेगा कि डांस नहीं तो किस अंदाज से Salman Khan अपने दर्शकों को खुश कर पाएंगे। वेल, आप कितना एक्साइटेड हैं उनकी इस फिल्म को लेकर, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। ये वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल BOLLYGRAD Studioz.